अस्सलामुअलैकुम, welcome to another धमाकेदार video of Ms Spicy Review. मैं हूं आपके साथ मारिया अली। उम्मीद करती हूं कि आप मौसम एंजॉय कर रहे होंगे। अ, पंजाब में बारिशें सुना है शुरू होने वाली हैं, मैं यहाँ पे गर्मी एंजॉय कर रही हूँ। मैं इस वक्त मौजूद हूँ एशिया टूर पर, थाईलैंड आ चुकी हूँ। अगर आपने मेरे साथ मेरी वेकेशन एंजॉय करनी है कि किस तरह से मैं जगहों को एक्सप्लोर कर रही हूँ, तो मैंने अपना चैनल, व्लॉगिंग चैनल जो है वो पिन कर दिया है, जल्दी से जाकर उसको सब्सक्राइब कर लें। ज़ैन मलिक जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पूरी दुनिया में उनको हर बंदा पसंद करता है, बॉलीवुड का हर बड़ा स्टार उनका फ़ैन है। उनकी पाकिस्तान आमद के चर्चे जल्द पाकिस्तान आने वाले हैं। दूसरी तरफ Sana Javed किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, आजकल उनका सानिया के लिबास में फ़ोटोशूट। छः साल की उम्र में जिनसी हरासानी का शिकार हुई सीनियर अदाकारा फरियाल गौहर ने ये कहानी सुनाई है। आज की वीडियो में इस पर बात करने जा रहे हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लें, बेल के आइकन को क्लिक करें ताकि सारी वीडियोस आपको टाइमली बर वक्त नोटिफिकेशंस के साथ मिलती रहें। सबसे पहले बात करते हैं ज़ैन मलिक के हवाले से। ज़ैन मलिक के गाने मैंने तो नहीं सुने, लेकिन मैंने देखा कि शाहरुख खान भी उनके फ़ैन हैं। जी हाँ, शाहरुख खान, प्रियंका चोपड़ा, पता नहीं और कौन कौन से अदाकार हैं जो सारे के सारे जो हैं वो ज़ैन मलिक के फ़ैन हैं और ज़ैन मलिक जो हैं वो पाकिस्तान आना चाहते हैं। पाकिस्तान में बरतानवी हाई कमिश्नर ने बरतानवी गुलकार ज़ैन मलिक को पाकिस्तान आने की दावत दे डाली है। उन्होंने जी एक्स पर पाकिस्तानी म्यूज़िक बैंड और के तीनों आर्टिस्ट की तस्वीर जारी की है, जिस पर ज़ैन मलिक के कहे गए अल्फाज लिखे हैं। बारह जनवरी को गाना तू है कहाँ रिलीज़ हुआ, जिसमें ज़ैन मलिक ने भी पाकिस्तान के म्यूज़िक बैंड और के नौजवान गुलकारों के साथ उर्दू ज़ुबान में पहली बार ये गाना गाया। काफ़ी तनकीद का निशाना बनाया गया, काफ़ी लोगों ने ट्रॉल किया कि देखो तुम्हें तो नहीं आता, लेकिन वो उनकी कोशिश थी, वो उनकी एक काविश थी जो वे करना चाहते थे अपने इंडियन पाकिस्तानी फैंस के लिए, तो उन्होंने वो गाना गाया और जहाँ पे उनको ट्रॉल किया गया वहाँ पे उनकी मासूम उर्दू को पसंद भी किया गया और लोग बहुत ज़्यादा महजूज हुए। इस बेहतरीन इश्तराक पर अपना रद्द-अमल देते हुए ज़ैन ने लिखा कि मुझे पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान म्यूज़िक बैंड और के साथ उर्दू ज़ुबान में होने वाला ये इश्तराक बहुत पसंद आया है। उन्होंने जी ज़ैन को पाकिस्तान आने की मनसूबाबंदी करने का मशवरा दिया और कहा ज़ैन मलिक के पाकिस्तान आने का ठीक वक्त अब आ चुका है। तो आपको बताती चलूँ कि इकतीस साल बरतानवी गुलकार ज़ैन मलिक इंग्लैंड में पैदा हुए हैं, लेकिन उनके वालिदैन का ताल्लुक पाकिस्तान से है। उन्होंने अपने एक पुराने इंटरव्यू में इंकशाफ भी किया था कि वो उर्दू ज़ुबान बोलते भी हैं, समझते भी हैं। तो ट्रोल ना किया करें, किसी की मेहनत को अप्रिशिएट किया करें। और ज़ैन मलिक पाकिस्तान आने वाले हैं, पूरी दुनिया ज़ैन की फ़ैन और ज़ैन जो है वो पाकिस्तान के फ़ैन निकले। दूसरी खबर जी हम बात कर लेते हैं शोएब मलिक अदाकार Sana Javed के साथ शादी और फिर भारतीय टेनिस स्टार सानिया मिर्ज़ा के साथ तलाक के ऐलान के बाद से ही खबरों में है।
अब जी एक नई कहानी सामने आई है, Sana Javed का सानिया के लिबास में फ़ोटोशूट, जिस पर लोगों ने उनको बड़ी ही लान तान दी है, बहुत ही उनको बेगैरत तक कह दिया, गालियां तक दी हैं। मैं थोड़ा सा आपको बताती चलूँ कि Sana Javed ने शादी के बाद मारूफ डिज़ाइनर सानिया हसन के फैशन ब्रांड के लिए करवाए गए शूट की तस्वीर शेयर की और उन्होंने दो लिबास पहने। और बड़ी अजीब सी बात है कि उन्होंने लिखा कि मैं सानिया के ड्रेस में हूँ। लोगों ने पकड़ के छित्तर उतार लिए और ज़ोर ज़ोर से कड़ाकेदार जितना मार सकते थे दूर से बैठ के उन्होंने मारे और कहा तुम्हें शर्म आनी चाहिए, मतलब तुम्हें अभी भी सानिया मिर्ज़ा हजम नहीं हो रही, तुम पूरा नाम लिखो सानिया हसन। फिर बाद में बेचारी ने एडिट किया और फिर सानिया हसन लिखा। फैंस का कहना है कि सना चाहती हैं कि वो सानिया मिर्ज़ा को अडॉप्ट कर लें, तो तुम तो उसकी पैर की जूती भी नहीं। लोगों ने खूब ट्रोल किया, मैं तो हंसी नहीं बंद हो रही, इतना ट्रोल किया, कहा है कि तुम जैसी औरतें ही औरतों का नाम ख़राब करती हैं। फिर किसी ने कहा कि जी तुम शादी का शूट करवाओ या जनाजे का शूट करवाओ, अब तुम पर लानतें ही पड़नी है। फिर किसी ने लिखा तुम दोगली हो, तुम्हें कोई भी पसंद नहीं करता। अब ये तो लोग कहते हैं, मैं इस पर क्या बातें करूँ, क्या कॉमेंट करूँ। फरियाल गौहर किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, पाकिस्तान की सीनियर तरीन अदाकारा। उन्होंने जो इंटरव्यू में इंकशाफ किया है कि छः साल की उम्र में मुझे जिनसी हरासानी का सामना हुआ था। रोना शुरू हो गई, जज्बाती हो गई। आ, उनको बताती चलूँ कि सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी भी मिला है और वो ब्यूटिशन भी हैं, समाजी कारकुन। मुसर्रत मिसबा के पॉडकास्ट में उन्होंने शिरकत की और कसूर की ज़ैनब अंसारी के वाक़े को छः साल मुकम्मल होने पर उन्होंने अपनी कहानी भी सुनाई। फरियाल ने ज़ैनब केस में जज्बाती होने की वजह बताई। उन्होंने बताया कि 1964 की बात है, जब मैं सिर्फ और सिर्फ चार साल की थी तो मैं ख़ुद भी इस तरह के वाक़े से गुजरी थी। ऐसे वाक़यात की यादें मिटाना नामुमकिन है, चाहे छः साल हो जाएँ या साठ साल हो जाएँ। मुतासरीन के जहन में जो है रोज़ अव्वल की तरह ये रहते हैं। अल्लाह ताला जी इनको सब्र दें। वो कहती हैं मेरी उम्र 64 इयर्स है, मुझे वो वाक़या आज भी याद है, मैं अपनी वालदा को कुछ बता नहीं पाई। और बताती हैं कि अपने बच्चों को गुड टच और बैड टच के बारे में बताएं। बिल्कुल जी, गुड टच और बैड टच के बारे में वालिदैन को अपने बच्चों को बताना चाहिए। बहुत आगे निकल गई है दुनिया, बहुत टेक्नोलॉजी का दौर है, बेहतर है कि घर से आप अपने बच्चों को बताएं क्या मामला हैं क्या नहीं है। तो दूसरी तरफ जी खुशी ये है सबको कि ज़ैन मलिक पाकिस्तान आ रहे हैं, बहुत जल्द आ रहे हैं और कहा जा रहा है कि शायद वो कोक स्टूडियो में आके भी परफॉर्म करें। तो देखें जी ज़ैन मलिक कोक स्टूडियो में कब आते हैं। पूरा बॉलीवुड ज़ैन मलिक का फ़ैन है और ज़ैन मलिक अनकरीब पाकिस्तान आने वाले हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जाके जल्दी से बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को क्लिक करें, शेयर करें वीडियो और अगली वीडियो का इंतजार करें। See you in the next video, bye bye.